हेलो दोस्तों, मैं राहुल और मेरे पास है Oppo F19 Pro Plus और आज के शुरू में जो है इसके camera features के बारे में बात करेंगे, जिसे जानकर आप जो है इसके कैमरा एप्लीकेशन को काफ़ी अच्छे तरीके से यूज़ कर पाएंगे, काफ़ी अच्छे अच्छे फोटोज़ वगैरह को क्लिक कर पाएगा। तो ये वीडियो जो आप स्टिल एंड तक देख लीजिएगा। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दो, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिएगा, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दिया, क्योंकि मैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहता हूं। और अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दिएगा, नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं without wasting time. So let's go. So guys, चलते हैं इसके कैमरा एप्लीकेशन में। कैमरा इंटरफेस की बात करें तो कुछ इस तरीके का आपको नजर आ जाता है। यहाँ पर जो है आपको night mode, video, photo, portrait, more का ऑप्शन देखने को मिलता है। मोर के ऑप्शन पे जाएगा तो यहाँ पर आपको काफी सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर जो है सबसे पहला जो फीचर है वह है डुअल वीडियो का। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप जो है डुअल वीडियो का मजा उठा सकते हैं। एट ए टाइम आप रियर कैमरा और फ्रंट कैमरा दोनों से ही वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और अगर आपको फ्रंट कैमरा को नीचे की तरफ लेना है, बस यहाँ पर स्विच पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर फ्रंट कैमरा आपका नीचे आ जाएगा। ऊपर लेना है स्विच पे क्लिक कीजिए, हो जाएगा। और यही नहीं, आपको यहाँ पर जो है वन एक्स, टू एक्स और यहाँ पर जो है फाइव एक्स तक का जूम देखने को मिल जाता है रियर कैमरा में। रियर कैमरा में यहाँ पर जो है जूम फैसिलिटी दिया गया है। और यहाँ पर जो है अगर आप डुअल वीडियो को कट करते हैं तो यहाँ पर कट हो जाता है। मोर के ऑप्शन पे आते हैं तो यहाँ पर आपको जो है स्लो मोशन का भी ऑप्शन दिया गया है। आप यहाँ पर जो है स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, बट ये सिर्फ और सिर्फ रियर कैमरा में वर्क करता है। तो स्लो मोशन का भी यहाँ पर फीचर देखने को मिल जाता है। टाइम लैप्स का आपको यहाँ पर फीचर देखने को मिल जाता है। टाइम लैप्स आप यहाँ पर जो है रियर कैमरा और फ्रंट कैमरा में रिकॉर्ड कर सकते हैं। काफ़ी फास्ट फास्ट वीडियो रिकॉर्ड करता है। मैं आपको यहाँ पर करके दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए, मैं जो वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ यहाँ पर काफ़ी स्लो मैं अपने हाथ को हिलाऊंगा, ये देख पाएंगे काफ़ी स्लो मैं अपने हाथों को हिला रहा हूँ। और ये जो है आपको अब मैं स्टॉप करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आप जो है देख पाएंगे, यहाँ पर जैसे ही मैं प्ले करता हूँ, यहाँ पर देखिए जो कितना फास्ट हाथ प्ले कर रहा है, ये देख पा रहे होंगे कितना फास्ट। मैं जो है इसे जनरली काफ़ी स्लो प्ले किया था। तो टाइम लैप्स यहाँ पर दिया गया है, जो कि आप रियर कैमरा और फ्रंट कैमरा दोनों में ही यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर और क्या क्या देखने को मिलता है तो यहाँ पर जो एक्सपर्ट मोड देखने को मिल जाता है रियर कैमरा में। बेसिकली रियर कैमरा में आप यहाँ पर जो है वो आईसो, वाइट बैलेंस, इन सबको जो एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर देख पा रहे हैं ऑटो फोकस वगैरह जो है कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पर जो है आपको फोटोज़ में प्रो मोड देखने को मिल जाता है। इवन यहाँ पर जो है एक्स्ट्रा एचडी का ऑप्शन दिया गया, इसको सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर जो भी फोटोज़ वगैरह क्लिक कीजिएगा ना, वो एक्स्ट्रा एचडी यानी कि यहाँ पर जो है थोड़ा एक्स्ट्रा पंची कलर के साथ जो है कैप्चर होगा, जैसे कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। अगर मैं इसे जो है कट करता हूँ तो देखिए नॉर्मल कलर कैसा हो गया। तो बेसिकली यहाँ पर जो एक्स्ट्रा एचडी इमेजेस वगैरह कैप्चर होगा, थोड़े एक्स्ट्रा यहाँ पर जो है बूस्ट के साथ होगा। पैनो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि आप सभी जानते होंगे काफी लंबा इमेजेस वगैरह कैप्चर के लिए। टेक्स्ट स्कैन का ऑप्शन देखने को मिलता है। बेसिकली डॉक्यूमेंट स्कैन वगैरह करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कर सकते हैं। ये देखिए मैं यहाँ पर जो है फोटो लेता हूँ इसका बॉक्स का, तो यहाँ पर देखिए बॉक्स का फोटो जो है कुछ इस तरीके से आया। सिंपली इसने बॉक्स को ही जो है हाईलाइट किया। तो सिंपली यहाँ पर जो है टेक्स्ट को आप यहाँ पर जो है बेसिकली यहाँ पर डॉक्यूमेंट लिखना चाहिए था, बट टेक्स्ट स्कैन लिखा गया है, क्या बात फर्क पड़ता है, काम तो एक ही करता है। मैक्रो का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पर जो है मैक्रो कैमरा दिया गया है, तो मैक्रो का आप एनेबल करते ही यहाँ पर जो है मैक्रो इमेजेस वगैरह कैप्चर कर सकते हैं। एकदम नज़दीक में जाकर आपको जो है मैक्रो इमेजेस वगैरह कैप्चर करना है। स्टिकर का ऑप्शन दिया गया है जो कि काफ़ी कमाल कमाल के स्टिकर होते हैं। यहाँ पर जो है स्टिकर आ गया, बेसिकली ह्यूमन फेस पे ये वर्क करता है। तो यहाँ पर जो है स्टिकर फ्रंट कैमरा में भी वर्क करता है। तो फ्रंट कैमरा में आ जाते हैं, तो ये देख पा रहे होंगे मेरा जो है एक छोटा सा इमोजी आ गया। स्टिकर में क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जो है काफ़ी सारे स्टिकर दिए गए हैं, ये देख पाएंगे। यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके का ड्रैगन वगैरह दिया गया है और यहाँ पर जो है फ्रेम वगैरह दिया गया है, ये देख पा रहे होंगे। और यहाँ पर जो है कुछ क्राउन वगैरह दिया गया है, यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके का मफलर वगैरह दिया गया, काफ़ी मस्ती मस्ती वाला दिया गया है। तो आपको यहाँ पर जो है स्टिकर वगैरह लेना है ना, तो कुछ इस तरीके से स्टिकर का भी मज़ा उठा सकते हैं। हालांकि आपको अगर मज़ा उठाना है तो कर सकते हैं। रियर कैमरा और फ्रंट कैमरा दोनों में ही आपका जो है ये स्टिकर वाला ऑप्शन वर्क करेगा। उसके बाद आपके यहाँ पर मिल जाता है टाइम लैप्स कुछ स्लो वर्क वगैरह का, जहाँ पर जो है काफ़ी अच्छे अच्छे आप वीडियोस वगैरह रिकॉर्ड कर सकते हैं, क्रिएटिव वीडियो यहाँ पर बना सकते हैं। यहाँ पर बेसिकली आप जो है फ्रंट कैमरा रियर कैमरा दोनों से वीडियो बनाना चाहते हैं ये कर सकते हैं। ये मैंने क्रिएट वीडियो पे क्लिक किया, यहाँ पर आ गया। यहाँ पर देखिए म्यूजिक बज रहा है, कॉपीराइट ना आ जाए भाई, कॉपीराइट ना आ जाए, तो यहाँ पर म्यूजिक बज गया। तो यहाँ पर जो है अब क्या कर सकते हैं, यहाँ पर छः सेकंड का वीडियो रिकॉर्ड कीजिए। ये मैंने वीडियो रिकॉर्ड करना स्टार्ट किया, स्टॉप कर दिया। यहाँ पर यहाँ पर आता हूँ, यहाँ पर फ्रंट कैमरा आ जाता हूँ और यहाँ पर मैं जो है फ्रंट कैमरा से छः सेकंड वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ और यहाँ पर स्टॉप करता हूँ और यहाँ पर फिर रियर कैमरा करता हूँ, फिर से रियर वीडियो स्टार्ट करता हूँ और यहाँ पर जो है ये वीडियो क्रिएट हो गया। अब यहाँ पर जो है ये प्रोसेसिंग ले रहा है, देख पा रहे हैं, इसको जो है जोड़ रहा है। और उसके बाद आप जो है यहाँ पर दूसरे वाले में भी जो है वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। यहाँ पर जो है वीडियो रिकॉर्ड कीजिए, स्टॉप कीजिए, फ्रंट कैमरा कीजिए, वीडियो रिकॉर्ड कीजिए, यहाँ पर जो है स्टॉप कीजिए और यहाँ पर जो है रियर कैमरा कीजिए और यहाँ पर वीडियो रिकॉर्ड कीजिए। और यहाँ पर जो है आपका मस्त मस्त जो है प्रोसेसिंग होने लगा, जिसके आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और अब यहाँ पर जो है रिजल्ट आएगा, तो देख पा रहे हैं कुछ इस तरीके का आपका रिजल्ट आ गया। ये देख पा रहे होंगे कुछ इस तरीके का आपका रिजल्ट आ जाता है। तो ये काफ़ी बढ़िया और भी ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि मैं बैक चल जाता हूँ। अरे ओके बाबा, यहाँ पर देखिए और एक ऑप्शन दिया गया है, क्रिएट वीडियो पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर वीडियो क्रिएट करते हैं। ये मैंने जो है वीडियो क्रिएट किया यहाँ पर और यहाँ पर स्टॉप कर दिया। यहाँ पर फिर से वीडियो क्रिएट किया। चाहे तो मैं फ्रंट कैमरा भी कर सकता हूँ, यहाँ पर प्रोसेसिंग हो रहा है। उसके बाद आप देखिएगा यहाँ पर जो वीडियो निकल के आता है ना, वो काफ़ी कमाल धमाल का आता है। ये देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके का आपको जो है टेक्सचर देखने में। तो काफ़ी सारे यहाँ पर दिए गए हैं, आप यहाँ पर जो एडिट वगैरह भी कर सकते हैं वीडियोज़ वगैरह को। काफ़ी सारे यहाँ पर जो आपको शॉर्ट्स वगैरह दिए गए हैं, ये देख पा रहे होंगे काफ़ी सारे दिए गए हैं। तो अगर आप इनका इस्तेमाल करना चाहते हैं तो ये भी कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया यहाँ पर जो है आपको सोल दो बोल के जो है फीचर वगैरह देखने को मिल जाता है। पोर्ट्रेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बैकग्राउंड ब्लर बेसिकली आप करना चाहते हैं तो पोर्ट्रेट आप इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रंट कैमरा के थ्रू समझाता हूँ। यहाँ पर देखिए बैकग्राउंड ब्लर वगैरह हो गया है। और यहाँ पर ऊपर की तरफ ऑप्शंस की बात करें तो ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे। आप यहाँ पर पोर्ट्रेट को जो है कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से जितना आप करना चाहते हैं। फिल्टर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, काफ़ी सारे फिल्टर वगैरह दिए गए हैं। मैं आपको यहाँ पर फ्रंट कैमरा करके दिखा देता हूँ फटाफट से। तो फिल्टर में आते हैं तो यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे फिल्टर दिए गए हैं। ब्लैक एंड व्हाइट हो गया, यहाँ पर टोन वगैरह हो गया, यहाँ पर जो है कलर वगैरह हो गया, और यहाँ पर जो है सिंगल कलर का ऑप्शन देखने को मिलता है। देखिए मुझे इसने जो है कलर पे रखा हुआ है, बाकी बैकग्राउंड जो है इसने ब्लैक करके रखा हुआ है। तो ये वाला भी आप जो है सिलेक्ट करके रख सकते हैं। रियर कैमरा में भी आपको सेम ही वर्क करता है, यहाँ पर जो कुछ अलग से नहीं है। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है टाइमर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, टाइमर वगैरह लगा सकते हैं। सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलता है। सेटिंग्स के ऑप्शन की बात करें तो रियर कैमरा फ्रंट कैमरा का जो सेटिंग्स है आपको लगभग सेम देखने को मिलता है, कुछ भी यहाँ पर डिफरेंट नहीं है। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम बटन शटर का ऑप्शन है, शटर साउंड वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, लोकेशन हो गया, यहाँ पर जो है कंपोजिशन का हो गया, एडवांस सेटिंग्स वगैरह का ऑप्शन देखने को मिलता है, जहाँ पर जो कुछ सेटिंग्स वगैरह फ्लिप सेल्फी वगैरह ये सब जो है आपको देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद शूटिंग मेथड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर टच टेक फोटो देखने को मिलता है, और यहाँ पर जो है जैसे इसका एक फोटो देखने को मिलता है जो कि मैं आपको अभी बताऊंगा। उसके बाद आपके यहाँ पर जो है वाटरमार्क ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर जो वाटरमार्क लगा सकते हैं, अपना नाम डाल सकते हैं। यहाँ पर जो है अगर आपको अपना नाम डालना है तो अपना नाम डाल दीजिए, यहाँ पर जो आपका वाटरमार्क में नाम आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर डेट एंड टाइम डालना है, लोकेशन डालना है, आप यहाँ पर जो है सेट करके रख सकते हैं। हालांकि मैं यहाँ पर जो लोकेशन सेट नहीं करूँगा। तो यहाँ पर जो है ये सब जो है आप वाटरमार्क में कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पर फोकस लॉक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। वीडियो में आप जो है फोकस को लॉक कर सकते हैं डबल टैप करके, और यहाँ पर जो है वीडियो रेजोल्यूशन को आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। 4K तक ये वीडियो रिकॉर्ड करता है, 4K 30 FPS तक आप यहाँ पर वीडियोस को रिकॉर्ड कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है स्लो मोशन वीडियो आप जो है 1080 पे रिकॉर्ड करते हैं तो 480 एफपीएस पे रिकॉर्ड होगा, 720 पे 960 एफपीएस पे रिकॉर्ड होगा। और यहाँ पर जो है वीडियो एक्सलरेशन वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पर जो है सब कुछ सेम ही देखने को मिलता है। मतलब यहाँ पर जो है अगर मैं फ्रंट कैमरा में आ जाता हूँ ना और यहाँ पर सेटिंग्स पे आता हूँ तो यहाँ पर देखिए आपको सारे के सारे ऑप्शन जो है सेम देखने को मिलता है, कुछ भी यहाँ पर चेंजेस नहीं है। और जैसे कि मैंने आपको बोला यहाँ पर जो है एक मैजिक स्क्रीनशॉट है, तो आपको दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर जो टाइमर ऑन हो गया और ये स्क्रीनशॉट ले लिया। तो यहाँ पर जो आपको शटर बटन में जाकर ई करने की ज़रूरत नहीं, मतलब यहाँ पर ऑटोमेटिकली हो जाएगा। और आपको यहाँ पर जो है एक लड़की दिखाई दे रही होगी, काफ़ी ब्यूटीफुल सी है। एक्चुअली ये ब्यूटिफिकेशन मोड है, यहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा तो काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। रियर कैमरा में भी आपको सेम ही देखने को मिलता है। अगर मैं रियर कैमरा में जाऊँ, ये देखिए सेम देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप जो है ब्यूटिफिकेशन मोड को एनेबल कर सकते हैं। बाकी आ जाते हैं फोटोज़ में, तो फोटोज़ में यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि आप जो है इस लड़की से छेड़छाड़ कर सकते हैं, मतलब ब्यूटिफिकेशन मोड को ज़्यादा कम कर सकते हैं। फ्रंट कैमरा में भी सेम ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ये देखिए फ्रंट कैमरा में भी आपको सेम ऑप्शन देखने को, बस यहाँ पर जो है काफ़ी एक्स्ट्रा ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। मतलब चौ लाइन को अपना जो ये ये थोबड़ा को इसको जो है छोटा करना, आंखें को बड़ी बड़ी मोटी मोटी करना, तो ये जो है एक्स्ट्रा कुछ देखने को मिल जाता है फ्रंट कैमरा में। और यहाँ पर रियर कैमरा में आपको जो छोटे छोटे डॉट देखने को मिलेंगे। बेसिकली यहाँ पर वाइड एंगल जो है कैमरा दिया गया है, तो वाइड एंगल कैमरा आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसको कीजिए, या फिर आप यहाँ पर टू एक्स जूम कीजिए, फाइव एक्स जूम कीजिए, और ये टोटल जो जूम होता है वो जो है आपका टेन एक्स तक होता है। यहाँ पर देख पाएंगे टेन एक्स तक आप यहाँ पर जो है टोटल जूम कर सकते हैं। और ऊपर की तरफ बात करें तो यहाँ पर आपको जो है फ्लैश ऑन ऑफ, एचडीआर का, एआई का और फिल्टर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और फिल्टर की बात करें तो यहाँ पर काफ़ी सारे फिल्टर वगैरह दिए गए हैं, आप चाहें तो इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। एआई का ऑप्शन को एनेबल करते हैं तो यहाँ पर जो है आप प्लांट के सामने ले जाते हैं तो ये ऑटो सीन डिटेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर जो है आपका प्लांट है, ये देख पा रहे होंगे ग्रीन प्लांट, ये सिलेक्ट कर लेता है और उस हिसाब से जो है ये फोटोज वगैरह क्लिक करता है। और यहाँ पर जो है एक कमाल का ऑप्शन देखने को मिलता है, आप देखिएगा गूगल लेंस का फीचर दिया गया है, इसकी हेल्प से आप जो है काफ़ी कुछ कर सकते हैं। यहाँ पर जो है कुछ भी सर्च कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये गुड्डा है, इसको सर्च करना है आपको, यहाँ पर जो है सर्च पे क्लिक करना है और ये जो है सर्च कर लेगा। देखिए गुड्डा सर्च कर लिया। बेसिकली यहाँ पर जो है कहाँ मिलेगा, आप यहाँ से जो है इसे बाय कर सकते हैं। किसी के घर में गए, कोई चीज़ पसंद आए, आपको पूछने की जरूरत नहीं। होमवर्क, यहाँ पर जो है आप अपना होमवर्क कर सकते हैं। ए बी होल स्क्वायर या फिर A plus B whole square का आप यहाँ पर जो है सिंपली फोटो क्लिक करना है और आप यहाँ पर होमवर्क कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर जो है दिखा रहा हूँ, ये देखिए यहाँ पर जो है मैंने फोटो क्लिक किया और यहाँ पर जो है आंसर आ जाता है। तो कुछ इस तरीके से ये जो है होमवर्क वर्क करता है। स्टूडेंट लोग के लिए ये जो है काफ़ी यूजफुल साबित हो सकता है। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है सर्च का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि मैंने आपको पहले ही बताया। उसके बाद आपको यहाँ पर टेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है। सिंपली आप यहाँ पर जो है टेक्स्ट को कॉपी कर सकते हैं। आपको यहाँ पर फोटो क्लिक करना है, उसके बाद आप यहाँ पर जो है जिस भी टेक्स्ट को कॉपी करना चाहते हैं टैप करके यहाँ पर जो है कॉपी कर सकते हैं। ये देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो है कॉपी अगर मैं करता हूँ तो यहाँ पर कॉपी हो जाता है, तो कॉपी यहाँ पर जो है कर सकते हैं। यहाँ पर मैं सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पर कॉपी टेक्स्ट करता हूँ, यहाँ पर कॉपी हो जाता है क्लिपबोर्ड में। तो आप यहाँ पर जो है टेक्स्ट को कॉपी कर सकते हैं, मतलब कोई भी यहाँ पर इमेज को क्लिक करके टेक्स्ट को कॉपी कर सकते हैं। ट्रांसलेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि मेरा फेवरेट ऑप्शन है। अगर आपको यहाँ पर जो है ज़्यादा अंग्रेजी वगैरह नहीं आती है ना, तो यहाँ पर ये साबित हेल्पफुल हो सकता है। बेसिकली यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर जो है लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर जो है आप सिलेक्ट करने वाला हूँ इंग्लिश, और यहाँ पर जो है इंग्लिश की जगह पर सेलेक्ट करूँगा हिंदी, तो हमारी मातृभाषा है हिंदी। यहाँ पर मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ पर देखिए डालूगा, डालूगा क्या आ गया पता नहीं क्या, यहाँ पर सर्च कर लिया और यहाँ पर विपक्ष लिखा गया है, ओप्पो मतलब <laughs> ऑपोजिट को विपक्ष लिख दिया है। बेसिकली यहाँ पर मैं अगर जो है दिखाता हूँ, ये देख पा रहे होंगे, अरे आप देख भी नहीं पा रहे होंगे शायद, तो यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके का आपको जो है टेक्स्ट वगैरह यहाँ पर जो है ये देखिए यहाँ पर जो है विपक्ष आ गया, देख पा रहे होंगे। तो <laughs> ये बेसिकली जो है ट्रांसलेट करता है इंग्लिश को हिंदी में, तो ये काफ़ी कमाल का यहाँ पर जो है ऑप्शन दिया गया है, डेफिनेटली इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर वीडियोस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। वीडियोस में आप यहाँ पर वाइड एंगल वीडियो में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, टेन एक्स तक जूम करके आप जो है वीडियोस वगैरह रिकॉर्ड कर सकते हैं। यहाँ पर जो है कोई भी लिमिटेशन नहीं है। वीडियोज़ में ब्यूटीफाई का आप जो है एनेबल डिसेबल कर सकते हैं। और ऊपर की तरफ बात करें तो यहाँ पर जो है आपको मिल जाता है फिल्टर का ऑप्शन, एआई का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, फ्लैश ऑन ऑफ का ऑप्शन देखने को मिलता है, अल्ट्रा स्टडी मोड का ऑप्शन देखने को मिलता है। इसे एनेबल करके अगर वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो काफी ज़्यादा स्टडी मोड पे आप जो है वीडियोस वगैरह रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट कैमरा की बात करें आपको वही सेम सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। Ultra steady mode front camera में भी देखने को मिल जाता है और ब्यूटिशियन मोड वगैरह देखने को मिलता है। फोटोज़ में मैंने आपको नहीं दिखाया, फोटोज़ में भी यहाँ पर जो है सेम ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि एचडीआर वगैरह हो गया, टाइम लैप्स वगैरह हो गया, ये जो है आपको सेम फीचर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। नाइट की बात करें तो यहाँ पर जो है नाइट मोड आपको फ्रंट कैमरा में भी देखने को मिलता है, रियर कैमरा में भी देखने को मिलता है। तो बेसिकली नाइट में आप जो है इमेज वगैरह कैप्चर करते हैं तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे आपका इमेज जो है काफ़ी बढ़िया आएगा। मैं आपको एग्जाम्पल दिखाता हूँ। यहाँ पर जो है मैंने नाइट मोड करके रखा है और अगर मैं फोटो क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर थोड़ा सा ये जो है लोडिंग लेता है, ये देख पा रहे होंगे थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है, उसके बाद हमें ये रिजल्ट देखने को मिलता है। और अगर मैं यहाँ पर जो है नॉर्मल फोटो लेता हूँ यही सेम चीज़ का, तो आपको मैं डिफरेंट दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए ये जो है नॉर्मल फोटो है और ये नाइट मोड का है। यहाँ पर आप जो है टेडी की तरफ ध्यान दे सकते हैं, यहाँ पर जो है डार्क आ रहा है नॉर्मल मोड में और नाइट मोड में ये देखिए यहाँ पर जो है कितना क्लियर हो चुका। तो बेसिकली यहाँ पर जो है नाइट मोड काफी अच्छे तरीके से काम करता है। वही सेम चीज आपको जो है फ्रंट कैमरा में भी देखने को मिल जाता है। ये देख पा रहे होंगे नाइट मोड में मैं अगर यहाँ पर सेल्फी लेता हूँ तो यहाँ पर देखिए जो सेल्फी है वो काफी क्लियर आएगा। तो बेसिकली यहाँ पर जो है नाइट मोड काफी अच्छा है, इसका इस्तेमाल चाहे तो डेफिनेटली आप कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स आई होप आप सभी को Oppo F19 Pro Plus का कैमरा फीचर वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज फ्रेंड वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ साथ चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा, जिससे जब भी मैं कोई नई अपडेट का आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए, क्योंकि मैं इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहता हूं। और इस फोन से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन या फिर कोई भी ऑडियो नीचे कमेंट में कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कर लीजिए, जहाँ पर मैं काफी ज्यादा एक्टिव रहता हूँ। इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो करने का एक फायदा होगा, डायरेक्टली आपसे कम्युनिकेट कर पाएगा, चैट कर पाएगा, स्क्रीनशॉट वीडियो रिकॉर्ड करके भेज पाएगा, जिससे मैं आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ईजिली कर पाऊंगा। तो इंस्टाग्राम अकाउंट को डेफिनेटली फॉलो कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स मिलते हैं आपके साथ अगली वीडियो में एक नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और यूं हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए Rj Technicals के साथ।